हेलो दोस्तों, क्षत्रिय राजपूत वर्ण व्यवस्था का प्रारंभ। ऋग्वेद के प्रारंभिक चरणों में वर्ण व्यवस्था जैसी कोई संस्था नहीं थी, लेकिन ऋग्वेद के दशम मंडल के पुरुष सूक्त पाँच में एकमात्र ऐसा सूक्त है जहाँ ईश्वर के निराकार रूप को परम पुरुष की संज्ञा दी गई तथा साथ में चार वर्णों का उल्लेख किया गया। चार वर्ण कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, जिसमें कहा गया कि परम पुरुष, ईश्वर के निराकार रूप को परम पुरुष की संज्ञा दी गई है और कहा गया है कि परम पुरुष की भुजाओं से क्षत्रिय उत्पन्न हुए। प्रारंभ में वर्ण व्यवस्था कर्म आधारित थी। स्मृति काल में कार्य के आधार पर लोगों को ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य या दास कहा जाने लगा था, लेकिन उत्तर वैदिक काल के बाद जन्म आधारित हो गई। ये सारे तथ्य आपको ऋग्वेद पुराणों में, ग्रंथों में मिलेंगे। गीता के अध्याय 18 में इकचालीसवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि गुण और कर्म के आधार पर मेरे द्वारा समाज को चार वर्णों में विभक्त किया गया है। इसी गीता के अध्याय 18 में में तिरालीसवें श्लोक में क्षत्रियों के गुणों की व्याख्या की गई है। क्षत्रियों के गुण शौर्य, तेजस्वी, धैर्य, योद्धा, दानवीर, ईश्वर में आस्था और कुशल संचालक। पुराने समय में राजपूत शब्द जातिवाचक नहीं था, परिवारवाचक था। ये राजपुत्र, राजपुत्र शब्द का अपभ्रंश था। कहीं कहीं इन्हें रजपूत अर्थात रज मीन्स धरती, धरती का पुत्र भी कहा गया, क्योंकि वेदों में क्षत्रियों के लिए लिखा गया है क्षत्रित्व ते इति क्षत्रिय, अर्थात जो वर्ग कमजोरों की सहायता करे, आश्रय दे, संरक्षण दे, सुरक्षा देने वाला, वो क्षत्रिय। राज।